मुंगेर में मॉक ड्रील के लिए जी एनेम के पीकू वार्ट में बने डेडिकेटेड वार्ट सिविल सर्जन पहुचे दलवल के साथ करोना वार्ट को बंद देख बिफरे सिविल सर्जन कोविट वार्ट बंद होने की बज़ा से मुंगेर में नहीं हो सका मॉक ड्रील पीकू वाट में बने 20 बेट वाले डेडिकेटेट कोबिट केयर वाट को बंद देख अस्पताल पर बंदक को जम कर फटकार लगाई। साथ में निर्देश दिया की साम तक वाट को खुलवा कर सभी व्यवस्ताओं को अपडेट करें। साम में फीट से आकर वाट का जायजा लेंगे। 350 एंपी छमता वाले अक्सीजन प्लांट का जायजा लिया जो अक्सीजन की प्यूर्टी में निर्दायत मात्रा से कम पाया गिया। वहां काम करने टेक्निस्टन ने बता कि इसकी प्यूर्टी 90 से 95 पर रहनी चाहिए। जबकि मीटर 56 से 60 तक सो कर रहा था। इस पर सिवी सजजन ने ITC के मेनीजर से संपरकर प्यूर्टी को सही करने का निर्देश दिया गया। अच्छी तक सबस्क्राइब करने लिए इसके लिए तुरह टूर्टी से जा के भी लिए। उन्यों का ने विए कि मिलता है कि तौसिप को बलाईए उसके पास दिया हो उसके तौसीप साथ चलोड़ इती नए करेगा अजय को बाद को भेज देगे। मौबदिल आखिर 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 करते किसलिए हैं? कि कहां कहां तैयारी नहीं है, तैयारी क्या है? उसको देखना है। अभी तैयारी में वो जहां पर पेसेंट रहता है वो अभी नहीं खुला है। उसको बंग था चार्ज के लिए उसको भुलवा करके भी खुलवा करके साम को फिर देख लेगा। मौबदिल आखिर आखिर आज ही होगा। अज़ी होगा। इसकी पुरूटी दीरे दीरे बढ़ जाएगी। यूजरी बढ़ जाती है विदर बंद होगा। लेकिन एकाक सब तक पहले कि हमको जहां तक जानकारी थी कि 95 तक गया था। जाएग।